गाइस, कैसे हैं आप? तो गाइस, आपने आजकल आंवला बहुत ज़्यादा मार्केट में आ रहा है, तो अपनी डाइट में शामिल किया ही होगा, कभी अचार के रूप में, कभी मुरब्बे के रूप में, तो कभी हम कैंडी बनाते हैं। तो आज गाइस ना हम मुरब्बा बनाएंगे, ना ही कैंडी बनाएंगे, ना ही कोई अचार डालेंगे। तो इस आंवले का क्या करेंगे गाइस, एक बार आप मेरी इस वीडियो को देख लेंगे और इस रेसिपी को फॉलो करेंगे ना गाइस। सिंपल रेसिपी है, डेली आपने फ्रेश फ्रेश बनाएंगे और पियेंगे। इस तो गाइज़ हम इस जूस को इस तरीके से बनाएंगे, ना आपको जो कड़वा लगेगा और ना ही आपको टेस्टलेस लगेगा कि एकदम कई बार होता है ना कि आंवले का जूस तो पिया ही नहीं जाता है, लेकिन ताज़ा जूस आप किस तरीके से पियेंगे ना गाइज़ बना करके, तो बने रहिएगा मेरे साथ। ऐसे ऐसे इंग्रेडिएंट्स हम ऐड करेंगे जो आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएंगे और साथ में स्किन को एकदम पेट को साफ रखेंगे। जब पेट साफ रहेगा तो स्किन तो आपकी गाइज ग्लो करेगी करेगी। तो गाइज देखिए मैंने आंवले सारे साफ़ करके धो करके फ्रिज में स्टोर करके रख लेंगे, जब भी आप मार्केट से आधा किलो किलो लाएंगे। तो गाइस हम जहाँ पे डेली हम क्या करेंगे, दो आंवले लेंगे और एक मिक्सी ग्राइंडर लेंगे। तो इन आंवलों को हम छोटे छोटे पीसेस में कटिंग कर लेंगे। देखिए एकदम सिर्फ दो आंवले लेंगे, जो भी है आप देखिए दो आंवले लिए, इनको मैंने कटिंग कर लूँगी। इसी तरीके से दूसरा आंवला भी कटिंग कर लेंगे। बने रहिए गाइस। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मैं अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर आती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। तो गाइस देखिए जहाँ मैंने ले लिया एक छोटा अदरक जिसको मैंने छील करके रख लिया था और देखिए छोटे छोटे वॉश भी कर लिया था। अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी एक छोटा टुकड़ा। और जहाँ गाइस मैंने ले लिया है पुदीना, आप जहाँ पे पुदीने के ताज़े पत्ते भी ले सकते हैं अगर आपके पास पड़ा है, नहीं तो आप सुखा सके इसके पत्तों को रख सकते हैं। और साथ में डाल देंगे जीरा, आधा छोटा चम्मच मैंने भुना हुआ जीरा लिया हुआ है गाइस ये। और साथ में ले लेंगे चार से पाँच काली मिर्ची, सिर्फ एक गिलास बनाएंगे डेली जो हम फ्रेश फ्रेश पियेंगे। और साथ में डाल देंगे कड़ी पत्ता, हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत ही अच्छा होता है और वैसे ही इसके शुगर के लिए भी कड़ी पत्ता बहुत बढ़िया होता है। तो साथ में डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच नमक का। गाइस नमक आपने अवॉइड करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन नमक डाल करके बनाइएगा, एकदम कड़वाहट इसकी निकल जाएगी और टेस्ट भी आ जाएगा काले नमक से। तो गाइस देखिए हल्का सा मैं यहाँ पे पानी डाल दूँगी, साथ में डाल देंगे थोड़े से पत्ते हरे धनिया के। गाइस हरा धनिया डालते हुए मेरी वीडियो स्किप हो गई है तो इसके लिए <laughs> सॉरी, तो वीडियो स्किप हो गई थी गाइस। तो हरा धनिया भी थोड़ा सा डाल दीजिएगा ताज़े वाला। तो जहाँ मैंने जिस गिलास में सर्व करना है उसी के अंदर देखिए मैं मिक्सी में बीट कर लिया था। अगर आप सीधा जग में बड़े वाले में करेंगे ना तो गाइस ये अच्छी तरह से पेस्ट तैयार नहीं होता है, तो आप छोटे जग में ही तैयार कीजिएगा पहले मसाले को, फिर उसके बाद मिक्सी जूसर में डाल के फेंट लीजिएगा। तो गाइस जहाँ मैं डाल दूँगी एक चम्मच शहद। तो गाइस जब आप एक चम्मच शहद डालेंगे ना आंवले के अंदर, एक तो हेल्दी हो जाएगा, बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे आपको और टेस्टी भी आंवले का जूस हो जाएगा। बहुत ही सेहत के लिए, स्किन के लिए, बालों के लिए आंवला बहुत ही अच्छा होता है तो आपको ग्लो करेगा खाली पेट जब लेंगे। सिर्फ आठ दिन आप इस जूस को ले लीजिएगा गाइस, देखिएगा फिर आप मेरे को खुद कमेंट करके बताइएंगे कि बहुत ही बढ़िया रेसिपी मैंने आपको दी है। तो गाइस देखिए मैं सारा छन्नी में छान लेंगे, जूस हमारा बहुत ही बढ़िया तैयार हो गया। और अब फॉकट जो होती है ना गाइस, इसको आप धूप में सुखा लीजिएगा, या फिर आप सब्जी में भी किसी में इसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप लगातार डेली जब बनाएंगे एक प्लेट लगाइए, उसके अंदर सुखाते जाइए और बाद में डब्बी में डाल करके रख लीजिए। जब भी हम सफ़ेद चने डालते हैं एक गाइस चम्मच डाल दीजिएगा, या सब्जी में भी डाल सकते हैं। बहुत ही हेल्दी पाउडर हमारा तैयार हो जाता है। और आप पूरा साल भर इस पाउडर को तैयार करके रख सकते हैं, डब्बी में बंद करके साल भर आपका पाउडर जो ख़राब नहीं होगा जब आप धूप में भी दो एक दो लगवा देंगे। तो गाइस देखिए हमारा जूस एकदम बढ़िया सा तैयार है, immunity को बूस्ट करेगा, आंखों की रोशनी को भी बढ़ाएगा। गाइस ये आंवला, सिर्फ दो आंवले आपने डेली अपनी डाइट में शामिल कर लेंगे तो आप full of iron, full of fibre and full vitamin C.
Of.
तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.